जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दो महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। सबसे पहली जानकारी मैं आपको दूंगा नोशनल इंक्रीमेंट पे। जी हां दोस्तों, हमारा डिपार्टमेंट नोशनल इंक्रीमेंट देने वाला है पेंशनर को, बल्कि दोस्तों इनका केस फाइनल हो गया, इनको हम जुलाई का नोशनल इंक्रीमेंट देंगे। जी हां दोस्तों, ये पूरा केस मैं आपको समझाऊंगा, हमारे डिपार्टमेंट का ही ये केस है। ये पेंशनर हमारे डिपार्टमेंट से ही pension ले रहे हैं और दोस्तों ये 2013 में रिटायर हो गए थे, तो इसका मतलब है पुराने पेंशनर्स को भी नोशनल इंक्रीमेंट का फायदा मिलेगा। तो कौन-कौन से पेंशनर्स हैं जो नोशनल इंक्रीमेंट के दायरे में आएंगे, उनको क्या करना है नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए, सारी चीज दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। तो पहली जानकारी तो दोस्तों मैं आपको नोशनल इंक्रीमेंट पे दूंगा, जो ये मेरे पास डॉक्यूमेंट है। दूसरी जानकारी मैं आपको दूंगा सर्कुलर 568 की। जी हां दोस्तों, एक पेंशनर थे जिनको पता ही नहीं था कि उनको गलत arrear मिल गया, कम arrear मिल गया सर्कुलर 568 का। तो दोस्तों ये पेंशनर मेरे चैनल से जुड़े, मेरा वीडियो देखा, उसके बेस पर ये सारी कार्रवाई करी। पहला ये लेटर रिकॉर्ड ऑफिस का, दूसरा ये एसबीआई की स्टेटमेंट, फिर दोस्तों ये पूरी arrear शीट। तो अब जाकर इनको डिफरेंस अमाउंट का arrear मिलेगा सर्कुलर 568 का, यानी जो मिलना चाहिए था पूरा पेमेंट और जो पहले इनको कम मिल गया तो उसी के डिफरेंस का इनको arrear मिलेगा। तो ये भी मैं आपको आगे समझाऊंगा और कैसे आपको जागरूक होना है, कैसे आपको अपना हक लेना है, ये भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेके आखिरी तक देखेगा। और अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि वेलफेयर से जुड़ी नई नई जानकारियां, आपका हक, सब कुछ समझाया जाता है इस चैनल के माध्यम से। और pension से जुड़ी जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है टाइम टाइम पे। चलते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी नोशनल इंक्रीमेंट पे। जी हाँ दोस्तों, ये केस हमारे डिपार्टमेंट का है। दोस्तों ये पेंशनर रिटायर हो गए थे 30 जून 2013 में, 30 जून 2013 में रिटायर हो गए थे। तो दोस्तों इनका जो डिपार्टमेंट था वो था जबलपुर, और हमारा जो डिपार्टमेंट है वो है एक हेडक्वार्टर, यानी लगभग 12 से 13 इंस्टीट्यूट हमारे डिपार्टमेंट से कनेक्टेड है। जो भी पेंशनर किसी दूसरे इंस्टीट्यूट में रिटायर होता है तो पूरा pension केस बनकर हमारे डिपार्टमेंट के पास ही आता है। तो दोस्तों जब इनका केस 2013 में हमारे पास आया pension calculation के लिए, pension बनाने के लिए, तब दोस्तों इनका इंक्रीमेंट नहीं लगाया था इंस्टीट्यूट ने, यानी ये रिटायर हुए थे 30 जून 2013 में, यानी इनको जुलाई का इंक्रीमेंट नहीं दिया गया था डिपार्टमेंट के द्वारा। तो दोस्तों इन्होंने फिर कोर्ट केस किया, और इन्होंने कोर्ट केस किया कैट में, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल जबलपुर में। ये आप पूरा जजमेंट देख सकते हैं। और इस जजमेंट के अनुसार इसमें लिखा हुआ है कि पेंशनर को, यानी इनको नोशनल इंक्रीमेंट दिया जाए डिपार्टमेंट के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, फिर दोस्तों इन पेंशनर ने एक और जजमेंट लगाया और ये जजमेंट लगाया है सुप्रीम कोर्ट का। ये वाला जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का और ये आया था 11 अप्रैल 2023 को, जिसमें यही बात लिखी हुई है कि पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट दिया जाए, यानी जो जून में रिटायर हुए उन्हें जुलाई का इंक्रीमेंट दिया जाए, जो दिसंबर में रिटायर हुए उन्हें जनवरी का इंक्रीमेंट दिया जाए। तो दोस्तों अभी तो सिर्फ इन पेंशनर को इसका फायदा मिल रहा है, लेकिन गारंटी के साथ मैं ये कहता हूं, गारंटी के साथ आगे चलकर हर एक पेंशनर को इसका फायदा मिल पाएगा। अभी तो डीओपीटी ने कोई ऑर्डर नहीं निकाला है, अभी तो फायदा सिर्फ उन्हीं को मिल रहा है जो कोर्ट केस जीता हुआ है नोशनल इंक्रीमेंट पे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जीते हुए केस नोशनल इंक्रीमेंट पे, चाहे एएफटी से, चाहे कैट से, या सुप्रीम कोर्ट से, या फिर दिल्ली हाई कोर्ट से, कहीं से भी अगर आप केस जीते हुए हैं नोशनल इंक्रीमेंट पे, तो आपको फायदा मिल जाएगा। आपको करना क्या है, एक तो आप सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर लगाएंगे, आप मेरे से ये ऑर्डर ले सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट लगाएंगे जो आया था 11 अप्रैल 2023 का, और दूसरा जजमेंट आप लगाएंगे जहां से आप कोर्ट केस जीते हुए, जहां से आपने नोशनल इंक्रीमेंट पे कोर्ट केस किया था और वहां से आप जीते हुए, तो उसका जजमेंट लगाएंगे। दोनों जजमेंट लगाकर आप अपने डिपार्टमेंट को देंगे, तब आपको नोशनल इंक्रीमेंट मिल पाएगा। तो सेम यही चीज इन पेंशनर ने करी थी और अब जाकर इनका केस पूरा सेटलमेंट हो गया है। और हमारे डिपार्टमेंट ने, यानी जो हमारा डिपार्टमेंट है उसमें एक सेक्रेटरी ऑफिस है, तो उन्होंने ये पूरा लेटर बना के दिया है और ये लेटर बना के भेजा है जबलपुर को, जबलपुर इंस्टीट्यूट को भेजा है कि आप पूरी कैलकुलेशन करें एक नए नोशनल इंक्रीमेंट के आधार पे, जुलाई का इंक्रीमेंट लगाए और पूरा केस बनाकर हमारे हेडक्वार्टर में भेजे। तो दोस्तों इनका पूरा केस आएगा, हमारे डिपार्टमेंट के पास आएगा, तो जो कैलकुलेशन करेंगे, नोशनल इंक्रीमेंट लगाएंगे, वो लगाएंगे जबलपुर वाले। वहां से इनका केस कुछ दिन बाद हमारे पास आ जाएगा और फिर हम इनकी pension कैलकुलेट कर देंगे एक नए नोशनल इंक्रीमेंट के हिसाब से। जी हाँ दोस्तों, फिर इनको मिल जाएगा पूरा हक नोशनल इंक्रीमेंट का। तो दोस्तों ये आपके लिए भी खुशखबरी हो सकती है, आपके लिए भी एक खुशखबरी है, क्योंकि दोस्तों पहला केस हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से फाइनलाइज होने जा रहा है नोशनल इंक्रीमेंट पे। जी हाँ दोस्तों, जून में ये रिटायर हुए थे, जून में ये रिटायर हुए थे, इनको जुलाई का इंक्रीमेंट नहीं मिला था। 2013 का ये केस है, 2013 में ये रिटायर हुए थे, इनको जुलाई का इंक्रीमेंट नहीं मिला था। तो अब जाकर इनको नोशनल इंक्रीमेंट का फायदा मिलेगा, बढ़ी हुई pension मिलेगी नए नोशनल इंक्रीमेंट के हिसाब से, और जो भी चीज है वो सब रिवाइज होगी। बहुत अच्छा फैसला है दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं इस फैसले का और मैं ये उम्मीद करता हूं जल्दी भारत सरकार आप सबके लिए नोशनल इंक्रीमेंट का ऑर्डर निकालेगी। जी हां दोस्तों, डीओपीटी की तरफ से नोशनल इंक्रीमेंट पे जल्द ही ऑर्डर आएगा। अभी सिर्फ उन्हीं को दिया जा रहा है जिन्होंने कोर्ट केस जीता हुआ है नोशनल इंक्रीमेंट पे। अगर आपके पास भी ऑर्डर है जीते हुए केस का तो आपको फिर फायदा मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट फायदा मिल जाएगा, जैसे इन पेंशनर को मिला हुआ है। तो दोस्तों इसमें दो ऑर्डर है, एक तो है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर है 11 अप्रैल 2023 का। उसके बाद जो इन्होंने कोर्ट केस किया कैट में, उसका एक ऑर्डर है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल जबलपुर का, ये पूरा जजमेंट है। दोनों ऑर्डर के तहत इनको नोशनल इंक्रीमेंट मिलने जा रहा है और कुछ दिन बाद इनका फाइनल हो जाएगा। तो दोस्तों आप भी ऐसे कार्रवाई कर सकते हैं अगर आपके पास कोई जीता हुआ जजमेंट है कोर्ट का, चाहे वो नोशनल इंक्रीमेंट का हो चाहे किसी और का हो, अगर आपके पास है तो 100% आपको वो फायदा मिलेगा। जी हां दोस्तों, अभी भारत सरकार कुछ टाइम बाद नोशनल इंक्रीमेंट पे भी ऑर्डर निकाल देगी, तो फिर हर एक पेंशनर को फिर कोर्ट नहीं जाना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, फिर गवर्नमेंट के ऑर्डर के बेस पर ही आपको नोशनल इंक्रीमेंट का फायदा मिल जाएगा। ये मैं आपको अभी से बता रहा हूं। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हमारा जो डिपार्टमेंट है वो सिविल डिपार्टमेंट है, जितने भी कॉरेस्पॉन्डेंस होते हैं वो डायरेक्ट मिनिस्ट्री से होते हैं, तो हमें पता लगता रहता है कि मिनिस्ट्री क्या करने वाली है, क्या वो आपको देगी, सब कुछ पता लगता रहता है। इसलिए दोस्तों मैं आपको समझाता भी रहता हूं इन लेटरों के बेस पर, इन जजमेंट के बेस पर। जी हां दोस्तों, सब कुछ मैं आपको समझाता रहता हूं। तो दोस्तों ये दोनों जजमेंट पेंशनर के फेवर में गए और अब चलकर इनको नोशनल इंक्रीमेंट मिलेगा। चाहे जून में रिटायर हुए उन्हें जुलाई का इंक्रीमेंट मिलेगा, जो दिसंबर में रिटायर हुए उन्हें जनवरी का इंक्रीमेंट मिलेगा। तो पहली जानकारी तो दोस्तों ये थी। दूसरी जानकारी है दोस्तों सर्कुलर 568 की। जी हां दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया इन पेंशनर को नहीं पता था कि मुझे कम arrear पे हो गया, ये तो लेके बैठ गए arrear 568 का। दोस्तों इनको पहले पे हो गया था arrear, मैं आपको बता रहा हूं, इनको पहले पे हुआ one lakh thirty two thousand four sixty one. जी हां दोस्तों, ये पूरी बैंक की स्टेटमेंट है। इनको मिला arrear, ये मिला था दोस्तों दिसंबर 2016 में, यहां पे लिखा भी है सर्कुलर 568 arrear. इनको पहले मिला one lakh thirty two thousand four sixty one. जी हां दोस्तों, और इनका एग्जैक्ट arrear जो बना है वो है इस पूरी arrear शीट में, इस पूरी arrear शीट में इनका कुल arrear बना है one lakh fifty eight thousand five twenty one. यानी कितने का डिफरेंस आ रहा है, ये डिफरेंस आ रहा है छब्बीस हजार साठ रुपए का, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड सिक्सटी। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों इन्होंने पूरी बैंक की स्टेटमेंट निकलवा ली।
पेंशनर जागरूक हुए, इन्होंने वीडियो देखा तो ये सही से समझ गए कि कैसे मुझे कार्रवाई करनी है। तो सीधा इन्होंने बैंक की स्टेटमेंट ली एसबीआई से, तब इन्होंने पाया कि मुझे तो कम arrear मिल गया। तो सीधा इन्होंने फिर शिकायत डाली सीपी ग्राम के थ्रू। जी हाँ दोस्तों, सीपी ग्राम के थ्रू इन्होंने शिकायत डाली और फिर 1 अप्रैल 2024 को, 1 अप्रैल 2024 को इसका जवाब आया। और दोस्तों ये डायरेक्ट लिखा है रिकॉर्ड ने, किसे लिखा है? स्पर्श को। इसमें लिखा हुआ है कि पता लग गया है पेंशनर को, पता लग गया है पेंशनर को कि इनको सही भुगतान नहीं हुआ है, कम arrear इनको मिल गया 568 का। तो जो भी कार्रवाई है वो आप सही तरीके से करें और अपने बेस पर इनको डिफरेंस अमाउंट का arrear पे करें। तो दोस्तों अब इन्होंने बोला है कि आप ड्यू ड्रॉन स्टेटमेंट एक एनपीसी बनाकर हमारे पास भेजिए, तब हम इनको डिफरेंस अमाउंट का arrear पे कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, और डिफरेंस अमाउंट का इनका arrear है छब्बीस हजार साठ रुपए, यानी जो पहले मिलना था वो मिलना था एक लाख अट्ठावन हजार पांच सौ इक्कीस। दोस्तों इनका रैंक था नायक, नायक इनका रैंक था, क्वालिफाइंग सर्विस थी इनकी पंद्रह साल, टीएस नायक इनका रैंक था, पंद्रह साल इनकी क्वालिफाइंग सर्विस थी, पंद्रह साल अट्ठारह दिन। तो इनका arrear बना था एक लाख अट्ठावन हजार पांच सौ इक्कीस, जैसा कि आप इस arrear शीट में देख रहे हैं। तो इसी के बेस पर इनको arrear मिलना था, लेकिन इनको नहीं मिला, कम arrear इनको मिला। तो सारी कार्रवाई इन्होंने खुद करी और इसके बेस पर अब नॉट पे सर्टिफिकेट ये रिलीज करेंगे। फिर दोस्तों ये जाएगा स्पर्श के पास, फिर स्पर्श इनको भुगतान करेगा छब्बीस हजार साठ रुपए का, जिनका इनको नुकसान हुआ था। तो दोस्तों इस तरीके से सारी कार्रवाई करी जाती है इस चैनल के माध्यम से। आपको सब कुछ समझाया जाता है, भारत सरकार के लेटर समझाए जाते हैं, सारे कोर्ट के ऑर्डर समझाए जाते हैं, क्या-क्या होने वाला है, क्या-क्या हो सकता है आगे, सब कुछ, एवरीथिंग pension से रिलेटेड सब कुछ आपको समझाया जाता है, चाहे सिविल का हो, चाहे स्टेट पेंशनर का हो, चाहे फिर वो डिफेंस पेंशनर का हो, सारे मैटर आपको इस चैनल के माध्यम से पता लगते हैं, ताकि आप कुछ कर सके, आपको आपका हक मिल सके। तो दोस्तों यही जानकारियां थी जो मैं लेकर आया था इस वीडियो में। अगर आपको और कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.